चुनोती तो ये थी कि सभी लोग शांति पूर्ण धंक से आकर के जो अंतिम संसकार की कारवाई है इसमें शामिल हो जाए मजार पे मत्ती दालने अफातिया पढ़ने से कौन सी रोख है लेकिन एक बार एक साथ जाके हुलडबाजी ये मुनासिब नहीं चुनोती तो ये थी कि सभी लोग शांति पूर्ण धंक से आकर के जो अंतिम संसकार की कारवाई है इसमें शामिल हो जाए और इसके लिए हमने पूरे कस्वे में और आस्पास के अस्थानों पर डिप्लाइमेंट कर रखा था और परजनों से लगातार वार्था करते रहें और परजनों से अंपर करके जो उनके densely populated है आप लोग जानते हैं प्रते गहर में 20-25 लोग हैं कई-कई फैमिलिया हैं तो जब ऐसी कोई कहीं कि मृत्य होती हैं इंदकाल होता है किसी का तो लोग आते हैं समय नाएं बैक करते हैं तो गुरूप में लोग आए और जो अंतिम नमाज थी प्रिंस मैदान में वहां प किया अब सपुर्दे खाक के बाद मिटी उटी देने के लिए जो दो-चार नियर एंडियर्स उनके जो परिजन हैं जिनकी अनुमत ही घरवाले दे रहे हैं वह अपना ग्रूप में आकर के मिटी की करवाई कर रहे हैं और बाकी सभी लोगों का डिस्परसल का कारे होड़ा सचार आएंगे तो उनको रोग करके बाकी लोगों को रोक करके उन्हीं लोगों को उनके साथ जाने दिया गdedligen बाकी लोगों को डिस्परस कर दिया गया क्योंकि रात से बुढ़ व्यु आई हैं तब कि लोग अपनी समविध्नाइब करते हैं आ रहे हैं घरों से आते हैं म और वापिस काफी लोग लोट गए हैं बाकी लोग धीरे धीरे जा रहे हैं. जिनके द्वारा आचार सहीता का उलंगन करके किसी तरह की नारेबाजी की गई है उनके वृत कारवाई की जाएगी बाकि सब सांती पूर्ण हो गया है और सभी लोगों से अपील है कि शांती विदस्था बनाये रखें चूकि आदर्श आचार सहीता और सेक्शन 144 दुनों ह तो उसका उलंगन करने पर कारवाई की जाएगी बहुत सारे समर्थक दूर से आए उनसे क्या फिल करेंगी मैं किस तरह का जो समर्थक आये थे नारेबाजी कर रहे तो उसके अनुरूप सबको आच्रण रखना चाहिए जिसने भी उलंगन किया उसके विरुद कारवाई हो अब ही आपको मैंने बताया कि विडियोग्राफी कराई गई है उसका अवलोकन करके जिसने नारा लगाया है जो नारा लगाया उसके विरुद हम लोग एफाई हाट कराएंगे और फिर यहां इस हाते में जो पुर्खों की कबरस्तान है यहां पर दफन हुए फातिया हो चुका है चुकि भीड़ भार बहुत जादा थी ओवर क्राउड हो जाने की वैसे कुछ मुश्किले आई लेकिन धीरे धीरे सब कुछ खेरियत से हो गया कुछ नहीं वो सब मत्ती आज दे लें कल दे लें जब चाहे आके फातिया पढ़ने मजार पे मत्ती दालने और फातिया पढ़ने से कौन सी रोख है लेकिन एक बार एक साथ जाके हुलडबाजी यह मुनासिब नहीं